नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूं आपको अपने YouTube channel Sandhya humanist में। जी हां दोस्तों, आज मैं स्वयं सहायता समूह मनरेगा मेट का मानदेय अवकाश के बारे में जानकारी लेकर आई हूं। अगर आप मेरी वीडियो पे पहली बार हैं तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और मेरे चैनल Sandhyya Humanist को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। घंटी का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए और शेयर भी कर ही दीजिए तुरंत। तो आज मैं आप लोगों के लिए मनरेगा मेट का चयन स्वयं सहायता समूह की महिला समूह में किया गया था, जिसके मानदेय को लेकर सरकार ने आदेश जारी किया है। इतना ही नहीं, अवकाश का भी प्रावधान किया गया है। आज मैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देती हूँ। तो मैं आप तो मैं बताती हूँ आपको, राष्ट्रीय आजीविका मिशन के तहत चल रहे स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना में मनरेगा मेट के पद पर नियुक्त किया गया था। मनरेगा मेट के पद पर नियुक्त महिलाओं को संविदा पर नियुक्ति किया गया है। इनको कितना वेतन मिलेगा, कब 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 छुट्टी मिलेगी, आइए हम आपको इसकी पूरी जानकारी देते हैं। स्वयं सहायता समूह मनरेगा मेट जॉब कर्मियों को कब मिलेगी छुट्टी? तो स्वयं सहायता समूह में मनरेगा मेट के पद पर नियुक्त महिलाओं को संविदा पर नियुक्त किया गया था। संविदा पर नियुक्ति इन मनरेगा मेट कर्मियों के अवकाश का पैसा वेतन से जुड़कर नहीं आता था। मनरेगा मेट पर नियुक्ति संविदा कर्मियों को अवकाश लेने पर उनकी सैलरी में से उस दिन का पैसा काट लिया जाता था। स्वयं सहायता समूह में नियुक्ति नियुक्त महिलाओं को मनरेगा मेट पर कार्य करने के ही पैसे मिलते थे, लेकिन अब यह प्रावधान बदलकर काफी अच्छा हो गया है। मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने स्वयं सहायता समूह की महिलाओं की आर्थिक स्थिति सुधारने हेतु उनके अवकाश के दिन के पैसे को उनके वेतन में वेतन में से ना काटने का प्रावधान किया है। जी हाँ दोस्तों, उनके वेतन में से नहीं काटेंगे अब उनका अवकाश की जो पैसे होते थे। मनरेगा मेट जॉब पर नियुक्ति स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को अवकाश के दिन पैसा भी उनके वेतन में जुड़ कर आएगा। इसके अलावा मनरेगा मेट के पद पर नियुक्ति महिलाओं को अन्य सरकारी कर्मचारियों के बाद छुट्टी भी मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, अब उन्हें छुट्टी भी मिलेगी। स्वयं सहायता समूह मनरेगा मेट कर्मियों का वेतन कितना है? स्वयं सहायता मनरेगा मेट के कर्मियों का वेतन स्वयं सहायता समूह में मनरेगा मेट के पद पर नियुक्त महिलाओं को नौ हजार प्रति माह वेतन देने का प्रावधान किया गया है। स्वयं सहायता समूह में पहले मनरेगा मेट पर नियुक्त महिलाओं को छह हजार प्रति माह वेतन दिया जाता था। अब इस वेतन को बढ़ा दिया गया है। वेतन बढ़ने की पुष्टि अभी तक नहीं हुई है। हो सकता है आगे आने वाले समय में वेतन को बढ़ाया जाए। इसके अलावा आपको बता दें कि मनरेगा मेट के पद पर नियुक्त महिला कर्मी संविदा पर नियुक्त होते हैं, उनके काम के अनुसार पैसे दिए जाते हैं। तो दोस्तों, यह जो अवकाश के बारे में और उनके वेतन बढ़ाने की जानकारी मैंने दिया, यह आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि सब इसके बारे में यह जानकारी ले सके कि उनको कितना वेतन बढ़ाया गया है और छुट्टी में से अब उनका वेतन नहीं कटेगा। जी हाँ दोस्तों, जो उनको छुट्टी दी जाती थी पहले उसकी सैलरी काट लेते थे, लेकिन अब वह छुट्टी की सैलरी नहीं कटेगी, आपको पूरा वेतन दिया जाएगा। तो यह सूचना अगर अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।